Hello everyone, मेरा नाम दिव्या तवर है, मैंने UPSC 2021 में rank 438 हासल की है और ये मेरा पहला अटेम्ट था रिजल्ट के बाद बहुत से बच्चों के calls और messages आए कि मैं अपनी strategy बताऊंगी कैसे मैंने पढ़ाई की और क्या-क्या मेरे resources रहे तो इस वीडियो में मैं आपके साथ अपनी strategy शेयर करना चाह रही हूँ और यदि इसके द्वारा आप में से किसी एक को भी थोड़ा बहुत भी कुछ फायदा होता है तो मेरे लिए खुशी की बात होगी तो देखिए सबसे पहले हम मेंस पे बात करते हैं जो मेंस के लिए मेरे resources रहे क्योंकि ज्यादातर बच्चों के कुछन resources के बारे में ही होते हैं सबसे पहले essay का पेपर आता है essay के paper में हमें दो essay attempt करने होते हैं the first step towards achieving your dreams is having the right coach get the best education with Lokman IAS and make your UPSC dreams come true download the app now तो जो सबसे बड़ा चैलेंज होता है वो ऐसे चूज करने का होता है तो मैं यहीं कहूंगी कि जिस ऐसे जिस ऐसे को लेके आप सबसे जादा comfortable हैं और जो आपको अच्छे से समझ में आया है आप उसी essay को चूज करें और essay के लिए जो मेरे resources रहे वो निबंद द्रस्टी नाम से बुक आती है जो द्रस्टी I.E.S की है आप वो देख सकते हैं और एक बुक निशानत जैन सर की है जिसमें उन्होंने Toppers के कुछ essay मतलब include किये हैं तो वो भी आप देख सकते हैं एक बर मतलब idea लेने के लिए Otherwise essay में आपको अपने ही thoughts represent करने होते हैं और essay के लिए जो सबसे important काम है वो यह है कि आप एक अलग से उनको underline कीजिएगा कोशिश करिए कि black pen यूज हो जाए जहां हम course यूज कर रहे हैं या कोई important बात कोई data कोई fact या कोई report यूज कर रहे हैं तो essay के बारे में यहीं सब कुछ उसके बाद GS1 जीएस के पहले पेपर में देखिए उसका थोड़ा वास्ट syllabus होता है उसमें हमें history भी पढ़नी होती है न्यू भी पढ़ सकते हैं लेकिन मैंने old NCRT पढ़ी थी तो history के लिए सबसे पहले old NCRT 6 से लेके 12 तक उसके बाद आप spectrum पढ़ेंगे मतलब spectrum ऐसी है जो prelims में भी आपको help करेगी और mains में भी आपको help करेगी तो spectrum must है उसके बाद आप विपिन चंदर पढ़ सकते हैं मतलब मैंने जो विपिन चंदर की book थी सोतंतरता संग्राम यह वाली पढ़ी थी तो आप spectrum पढ़िए विपिन चंदर पढ़िए उससे मतलब डारेक्ली question पूछे जाते हैं तो जोग्रफी के लिए आप NCRT पढ़िए 6 सेले के 12 तक उसके बाद एक जी सी लियोंग की book आती है वो वैसे अभी तक शायद English medium में ही है लेकिन आप मतलब उसकी language बहुत simple है मतलब मैंने वो पढ़ ली थी कि मतलब उसमें से जो मतलब बेलक की जो book है वो बहुत lengthy है थोड़ी सी तो उसमें से जो selected topics है मतलब जो minerals के बारे में हैं या मतलब उसमें से selected पढ़ना है बस माजिद हुसैन में से और geography के लिए बस इतना ही और society के लिए आप society के लिए ज्यादा कुछ मैं कोई बुक परिफर नहीं करूंगी मतलब मैंने कोई बुक नहीं पढ़ी society के लिए specially वो आपका newspaper से हो जाएगा और जैसे मेंस के टाइम जो वीजन IS का मेंस 365 आता है आप उसको जरूर पढ़िएगा वहां से cover हो जाएगा तो पहले paper के लिए इतना और GS2 GS2 में basically polity आती है तो पोलिटी के लिए वही आप 6-12 तक की NCRT मतलब Lakshmikanth आपको एकदम अच्छे से पढ़ लेनी है मैंने Lakshmikanth का पतासरी कितने बार revision किया था तो Lakshmikanth आप अच्छे से पढ़ेंगे और एक governance पर उनकी बुक आती है लेकिन वह मैंने नहीं पढ़ी थी मतलब मैंने ली थी लेकिन मैं पढ़ी है मैंने पढ़ी निये तो आप देख लीजिएगा और बस पॉलिटी के लिए इतना ही NCRT आप अच्छे से पढ़िएगा मतलब उसके भी जो 11-12 के NCRT है वो बहुत इंपोर्टेंट है और उसके बाद आप लक्षमी कांद पढ़िएगा उसके बाद में से 65 पढ़ना है आपको पॉलिटी का तो वह पढ़िएगा और उसके बाद में से 65 आता है इंटरनेशनल रिलेशन्स का वह आप जरूर पढ़िएगा और उसके बाद एक द्रस्टी आइस की साइट है वहां से आप देख लीजेगा मतलब वो डेली जो एनलाइसिस करवाते हैं मतलब करंट अफेर्स का वह आप देख ल साल में आपके पास इतना कम टाइम होता है कि सारी चीजे कवर करना बहुत मुश्किल हो जाता है तो मैं बहुत सलेक्टर पढ़ा है मतलब मैंने जैसे जीएस थ्री में मैंने एकोनोमिक्स अच्छे से पढ़ा एकोनोमिक्स के लिए रमेश सिंग मैंने ली थी लेकिन इतनी कि अच्छे से मैं नहीं पढ़ पाई उसको क्योंकि वह बहुत लेंदी बुक है तो आप संजीव वर्मा प्रिफर कर सकते हैं मतलब संजीव वर्मा अच्छी है वो थोड़ी छोटी भी है और मतलब एजी लेंगवेज में समझाया गया है तो संजीव वर्मा संजीव वर्मा पढ़ लीजेगा आप economics के लिए और मुरनाल सर के जो lectures हैं मतलब मैंने सारे नहीं लिये मुरनाल सर के lectures मतलब कुछ-कुछ जैसे बजट वाले हैं जो economics survey वाले हैं वो सारे lectures मैंने लिये थे economics के तो economics के लिए बस इतना ही science and tech के लिए मैंने सिर्फ newspapers पढ़े थे मतलब जो भी current में जो रहा था वो गूगल-गूगल से देखके और मतलब newspapers ही मैंने अपना science and tech के notes बनाये थे कुछ और उसके बाद वो में 65 आया science and tech का तो वो मैंने पढ़ा था और environment के लिए देखे मैंने संकर IS पढ़े थी वो शायद English medium में ही है लेकिन मैंने उसको पढ़ा था मतलब वो easy language है आप समझ जाएंगे तो संकर IS पढ़िएगा मतलब वो prelims में भी बहुत helpful रहेगी और mains में भी helpful रहेगी तो environment के लिए संकर IS उसके बाद ecology के लिए जो environment and ecology के लिए कुछ और add करना चाहें अधुकर कोटवेसर की classes आते हैं वो YouTube पे भी अवलेवल है मतलब मैंने YouTube से ही ली थी तो मधुकर कोटवेसर से मैंने environment and ecology पढ़ा था तो आप देख लीजिए उनका अच्छा लगा मतलब मुझे उसके बाद GS4 एथिक्स का पेपर basically हमारी जो मतलब मतलब उसमें बहुत scope होता मतलब सबसे पहले lexicon पढ़िए, मतलब लेक्सिकों में उनों सीलेबस के हिसाब से मतलब बता रखा है सारी चीजे तो उसे हम एक basic idea हो जाएगा कि मतलब ETHICS क्या है और Syllabus में हमारे क्या-क्या है तो लेक्सिकोन मैंने पढ़ी थी, उसके बाद मैंने सर्फ टैस्सीरीज लगाई थी, इथिक्स की, मतलब मेंली जो सबसे इंपोर्टेंट यहां टैस्सीरीज है, क्योंकि टैस्सीरीज में आपको केस्टडीज मिलेंगी, और आप अटेंप्ट करेंगे, तो आपको पता चले सबसे इंपोर्टेंट है कि उसका सिलेबस, जी एस फोर का जो सिलेबस है, उसमें कुछ कीवर्ड्स दिये हुए हैं, जैसे सीविल, एक सीविल सेवक के क्या-क्या गुन होते हैं, जैसे ओनेस्टी है, और परजिवरेंस हैं, यह सब, तो आप वो कीवर्ड्स हैं, जो वो अ सबसे इम्हीन की स्टाटजी रही बेसिकली और परेलिंस के लिए जो मैं कहना चाहूंगी वो सबसे इंपोर्टेंट चीज है 기 esoू आप परेलिंस में, लगबग तीन महीने पहले से मतलब सिर्फ प्रेलिंस पर फोकस हो जाएए इं प्रेलिंस के लिए आपको कम से बोद बड़ा है आप सब कुछ नहीं पड़ सकते हैं लेकिन जितना आपने पढ़ा है उस पे मतलब आपकी एकदम पकड़ होनी चाहिए कि UPSC कहीं से भी कैसे भी घुमा के पूछ ले आप उसको अटेम्ट कर लें और प्रिलिम्स में ज्यादा से ज्यादा क्यों करने का प्र सीसेट के लिए देखिए मेरा बैसिकली मैंस बैग्ग्राउंड था तो मैंने सीसेट के लिए कोई खास परप्रेशन नहीं कि तो उस बारे मैं मैं शायद आपको उतने अच्छे से नहीं बता पाऊंगी कि सीसेट के लिए कैसे तयारी करनी है वो आपको अपनी मतलब अपन एकदम लिमिटेड रहे और जितने रहे मैंने उनको बहुत बार रिवाइस किया. तो अगर मतलब मेरी प्रप्रेशन बेसिकली एक साल की रही एक देड़ साल की तो उसमें जितना मेरे से कवर हो पाया मैंने उतना कवर किया लेकिन रिवीजन मैंने बहुत जादा किया मतलब बार बार रिवीजन और उसके बाद अब हम ओप्शनल पे थोड़ा सा बात कर लेत अप्षणल मेरा Hindi literature था और Hindi literature में देखिए दो पेपर होते हैं पहला वाला पेपर नोट्स है वे भाश्याखंड का होता है और दूसरा वाला पेपर होता है वह जो फोड़ा सा factual होता है मतलब जैसे व्याकरन के बारे में पूछेगा वह आपसे कारक विवस्था है संग्या विवस्था है या फिर वह आप दो भोले योंगे बारे में पूछेगा जैसे आप अवरेंश है यह सब तो उसमें आपको notes से attempt करना है वो कुछ, उसमें कोई updation की जरूरत नहीं है या आप कहीं से newspaper से कुछ नहीं लेंगे, वो basically sir के notes से ही available हो जाएगा तो पहले paper के लिए sir के notes, बस मैंने sir के notes पढ़े थे, पहले paper के लिए और दूसरे paper के लिए भी मैंने sir के notes पढ़े थे, लेकिन थोड़ा सा उन में change किया था जैसे जो examples notes में थे, मैंने वो थोड़े change कर दिये थे, मतलब ताकि दूसरों से अलग लगे थोड़ा सा तो जो हमारी books हैं, जैसे गोदान है, दिव्या है, सकंद गुप्त है, आप उन में से थोड़े से अलग example ले लीजिए, मतलब ताकि examiner को थोड़ी हमारी copy अलग लगे तो और मैं optional के लिए बोलूँगे कि आपकी language थोड़ी सी अच्छी होनी चाहिए, मतलब उसमें असुद्धिया ना हो, वर्तनी की कोई गलती ना हो, और आपकी handwriting ठीक हो, मतलब ठीक हो कि examiner को आसानी से समझ में आ जाए तो optional के लिए यही रहा, बस मैंने optional के लिए कोई notes नहीं बनाए, मतलब मेरे personally मैंने कोई notes नहीं बनाए, जब मैंने revision किया, तो सर के notes से ही revision किया और optional के लिए बस यही आप test series, और जो सबसे important बात है वो test series है, मतलब जो optional के हमारे 16 टेस्ट द्रस्टी आये सुकलब्द करवाती है, आप वो सारे लिखे, देखे, मैंने तो सारे तो नहीं लिखे, लेकिन मैंने सारे देख लिए थे, मतलब की, उनके modal answers और मैं क्या लिखती मतलब framing कर ली थी मैंने, और आप कोशिश कीजिएगा कि सारे लिखे, ताकि वहाँ जाके आपको कोई भी परेशानी ना हो इस सम्बंद में, तो मेंस के लिए आप test series लगाएंगे, मैंने जो test series लगाई थी वो द्रस्टी आइस से ली थी और वीजन आइस का अभ्यास लिया मतलब आपको confidence भी आजाएगा अगर आप अच्छा पर्फोर्म करते हैं तो मैंने जो बाइजू आइस की क्विज़ सी उससे अपनी नोट्स भी बनाये थे, ताकि मतलब मैं प्रेलिम्स के टाइम अच्छे से रिवीजन कर सकूं, तो यहीं मेरी मेंस की strategy रही मेंस और प्रे अगर आप केवल civil service परिक्षा के prelims, mains और इंटर्वियो के विडियो देखना चाहते हैं, तो सब्सक्राइब करें DKT UPSC CSE चानल, यहां आपको toppers के विडियो rank के हिसाब से arrange मिलेंगे, चैनल के link के लिए description box में जाएं और जादा तर बच्चों का यह सवाल भी होता है कि आप कितने घंटे पढ़ती थी, तो देखिए पढ़ाई घंटों के हिसाब से तो नहीं होती है, लेकिन अगर हम calculate करें, तो डेली आप 8 से 9 घंटे अगर पढ़ाई करेंगे, तो मतलब मुझे लगता है कि वो enough है, मतलब क किसी दिन हो सकता है कि आप 10 घंटे भी पढ़ लें, 11 घंटे भी पढ़ लें, और हो सकता है किसी दिन आप 8 घंटे भी पढ़ें, तो मतलब एवरेज आप 9 घंटे लेके चलें, कि डेली आपको 9 घंटे पढ़ाई करनी है, तो मुझे लगता है वो more than enough है, लेकिन आप regularly करें और मुझे लगता है कि अगर हम अच्छे से पढ़ेंगे और सिलेबस के अकोडिंग पढ़ेंगे, तो ऐसा कोई reason नहीं है कि हमारा selection ना हो, देखें, बीच बीच में ऐसे, मतलब ऐसा time आएगा कि हमें लगेगा कि नहीं हो रहा है, यह हम पीछे रहे गए है, तो आप सब ऐ अपने दोस्तों के साथ घूमने फिरने भी जा सकते हैं, बीच में थोड़ा ब्रेक लेने के लिए, और अपनी पढाई को continue भी रख सकते हैं, धन्यवाद।